नमस्कार आप सभी का। मेरा नाम अंकित है और मैं आज आप सभी का आज की Career Class में स्वागत करता हूँ। Career Class Yuva generation unlimited India, UNICEF India और आसमान फाउंडेशन की एक पहल है। आज के सेशन का नाम है हारी बाजी को जीतना हमें आता है। ये सेशन हमारे पास लेके आई हैं मिस आकांक्षा भाटिया।
तीसरा और बहुत ज़रूरी सब बात, ये मैं आपको आगे भी डिटेल में बताऊँगी। हम सक्सेसफुल हैं या नहीं है, ये इस बात पे भी बहुत निर्भर करता है कि हम अपनी तुलना किसके साथ कर रहे हैं। यदि मैं अपनी तुलना एक, मान लीजिए, एक कॉलेज के बच्चे के साथ करूँ तो मैं अपने आप को सक्सेसफुल मानूँगी, भाई वो तो अभी बेचारा बीए पढ़ रहा है, मैं तो पीएचडी कर ली, तो मैं तो हूँ सक्सेसफुल। अगर मैं अपनी तुलना किसी ऐसे इंसान के साथ करती हूँ जो पचास साल से इस फ़ील्ड में है, तो मैं अपने आप को शायद कम सक्सेसफुल मानूँगी। कहने का मतलब ये है कि हमारे से ऊपर और हमारे से नीचे हमेशा ही लोग मौजूद रहते हैं। हमें ये देखना है कि हम जिससे अपनी तुलना कर रहे हैं, क्या वो तुलना हमें इंस्पायर कर रही है, क्या वो तुलना हमें कहीं ना कहीं मोटिवेट कर रही है लाइफ में और अच्छा करने के लिए, या वो तुलना हमें हमारे मन में आशंकाएँ पैदा कर रही है, वो तुलना हमें बुरा, अपने बारे में बुरा महसूस करवा रही है कि शायद मैं उतनी अच्छी नहीं हूँ, शायद मैं उतनी लायक लायक नहीं हूँ। तो जो तुलना है, क्या वो सही है या नहीं, ये बहुत बच्चे बहुत बार सवाल पूछते हैं कि मैम हम कंपैरिजन करें या नहीं करें, is it good to compare? तो उसका सरल जवाब सबसे ज्यादा यही होता है कि जब भी आप तुलना कर रहे हैं, आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि वो तुलना आपकी लाइफ में पॉजिटिव क्या लेके आ रही है, आपको मोटिवेट कर रही है, आपको इंस्पायर कर रही है, आप आगे बढ़ने की चाह रख रहे हैं। अगर हाँ, तो आप वो तुलना करिए, कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन यदि वो तुलना करके आप अपने बारे में खराब सोच रहे हैं, आप अपने आप को कम महसूस कर रहे हैं, इंफीरियर महसूस कर रहे हैं, तो वो तुलना मत कीजिए। वो तुलना आपको कहीं आगे नहीं लेके जाएगी। सिर्फ आपका जो एक दृष्टिकोण है, आपका जो नजरिया है, वो असफलता की ओर लेके जाएगी। आपको बार-बार ये महसूस करवाएगी, आपका नजरिया इस प्रकार का हो जाएगा कि आप असफल हैं, तो वो हम नहीं चाहते। अच्छा, अब चौथी चीज, चौथी चीज ये है कि हम जैसा कि बात करी कि सामाजिक मापदंडों के अनुसार भी सफलता और असफलता को देखते हैं। आप एक बात बताइए, आपने देखा होगा कभी, मैंने सोशल मीडिया पे ये बहुत देखा है, बड़े सारे ऐसे आर्टिकल्स आते हैं कि twenty things to do before you are twenty, बीस साल के होने से पहले क्या बीस चीजें हैं जो आपको कर लेनी चाहिए। अब भाई ये कौन है जो बोलता है कि कर लेनी चाहिए? ये कौन है जो डिसाइड करता है कि तीस साल से पहले, बीस साल से पहले, चालीस साल के पहले हमें ये चीजें अचीव करनी है? ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी में सफलता बहुत देर से देखी है। मैं उस दिन कहीं पढ़ रही थी तो मैंने पढ़ा कि जो बोमन ईरानी जी हैं, जो एक्टर हैं बहुत फेमस, उन्होंने 42 साल 42 इयर्स की उम्र में पहली बार कैमरा को देखा। उन्होंने कैमरा को पहली बार तब फेस किया when he was already 42 right and then दूसरी तरफ़ ऐसे भी एक्टर्स हैं जो बचपन से एक्टिंग कर रहे हैं, श्रीदेवी जी, हेमा मालिनी जी लोग बचपन से एक्टिंग कर रहे हैं। तो क्या हम तुलना कर सकते हैं? तो इसका कहने का मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं कुछ सामाजिक मापदंड रहते हैं जिनके अनुसार एक ये कहा जाता है कि अच्छा चलिए एक टाइमलाइन है 22 साल तक हमें जॉब मिल जानी चाहिए, कहीं ना कहीं 25-26 तक हम शादी कर लिए, फिर बच्चे तो ये कौन डिसाइड कर रहा है हमारे लिए? ये भी हमें जानना बहुत ज़रूरी है। और क्या मैं वो सामाजिक मापदंड को अपनी सफलता के लिए एक मापदंड मानती हूँ या नहीं, ये भी बहुत ज़रूरी प्रश्न है, जिसका उत्तर मैं आपको नहीं दे सकती, आपको खुद अपने आप से पूछना होगा कि क्या आप उन जो एक समाज ने हमारे लिए बॉक्सेस बना रखे हैं, कंपार्टमेंट्स बना रखे हैं, आप अपने आप को उसमें देखते हैं, आप सोचते हैं कि आप उसमें फिट हो सकते हैं, या आप अपने लिए कुछ अलग चीज़ें निर्धारित करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं अपने लिए कुछ निर्धारित कर सकती हूँ कि जब मैं पैंतीस वर्ष की होंगी तो मुझे ये ये चीज़ अपने जीवन में, जैसे मुझे किताब लिखनी है तो मैंने ये सोचा है कि मैं पैंतीस से पैंतीस वर्ष के होने से पहले अपनी एक किताब पब्लिश करना चाहती हूँ। तो ये मेरा मापदंड है, चाहे किसी ने 25 में की हो या 45 में, फिर उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे सफलता को नापने के लिए कुछ मेरी पर्सनल चीज़ें होती हैं जो सब मैं समझती हूँ, और कुछ बातें सामाजिक होती हैं जो सामाजिक तौर पे अवेलेबल हैं। और आप देखेंगे ज़्यादातर आपकी उम्र के बच्चों के हिसाब से जो सोशल मीडिया है वहाँ पे इतना कुछ कंटेंट है तो थोड़ा सावधानी भी बढ़ती है वहाँ पे, क्योंकि जो भी चीजें सोशल मीडिया में लिखी हैं या जो लोग अपने बारे में बता रहे हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि सब कुछ ही सच हो।